मैं Dr. Bhama Agarwal आपके अपने YouTube चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम छायावादी कवित्री महादेवी वर्मा जी द्वारा रचित कविता अलि से का अध्ययन करते हैं। यह कविता अत्यंत लघु कविता है और उनके काव्य संग्रह रश्मि में संकलित है। इस कविता के माध्यम से कवित्री ने उन प्रेमियों पर व्यंग किया है जो भोग विलास चाहते हैं, रूप रंग के लोभी होते हैं और वो प्यार की वास्तविक कीमत क्या है, प्यार वास्तव में किसे कहते हैं, उसके लिए जरूरत क्या है, किन भावों से प्रेम विकसित होता है, इसकी उन्हें जानकारी नहीं होती। यहाँ ऐसे वासना प्रेमी, ऐसे भोग विलासी प्रेमियों को कवित्री ने भ्रमर का संबोधन दिया है। इस कविता में सच्चे प्रेमियों का जिक्र करते हुए कवित्री ने चातक, पतंगा और चकोर को उठाया है और वो बता रही हैं कि चातक बादलों से प्रेम करता है, बादलों की ही बूंद उसे ग्रहण करनी होती है, इसलिए वो केवल बादलों को चाहता है और अपनी प्यास के लिए कहीं समझौता नहीं करता, चाहे उसे प्यास के कारण प्राण ही क्यों ना देना पड़े। पतंगा दीपक की लो के संग नाचता है और झूमता हुआ उसी में जलकर भस्म हो जाता है। हालाँकि पतंगे को मालूम है कि अब उसके जीवन का अंत निश्चित है, तो भी वह उसका त्याग नहीं करता। उसी भांति चकोर को चंद्रमा से प्यार है और वह चंद्रमा को देखने में इतना मतवाला रहता है कि अपने साथी की अवहेलना कर देता है और चाहे कितनी भी तकलीफ उसे शरीर से उठानी पड़े, लेकिन चंद्रमा के मोह को त्याग कर वह अपनी गर्दन नहीं झुकाता। तो इन तीन उदाहरणों के माध्यम से कवित्री ने सच्चे प्रेम का महत्व और सच्चे प्रेम के स्वरूप को दर्शाने की कोशिश की है। यहाँ कवित्री भंवरे को कहती है कि जीवन में जिसने दर्द को नहीं पहचाना, वेदना को नहीं भोगा, जो पीड़ा से प्रेम करना नहीं जानता, वो किसी से प्रेम कर ही नहीं सकता।
जितना प्रेम मतवाला होता है, आनंददायी होता है, उस प्रेम की पीड़ा उतनी ही अधिक मादक और सुख देने वाली होती है। जितनी अधिक विरह की तड़फ होती है, प्रेम की प्राप्ति उतनी ही आनंद देती है। तो यहाँ कवित्री ये बताने की कोशिश की है कि जो प्रेम की पीर का दीवाना नहीं है, वो वास्तव में सच्चा प्रेमी नहीं है। और जहाँ प्रेम में सच्चाई नहीं है, त्याग नहीं है, वहाँ प्रेमी जन को संतोष प्राप्त नहीं हो सकता। आइए इन्हीं भावों से भरी कविता के पदों का अब हम अध्ययन आरंभ करते हैं। संख्या एक, इन आँखों ने देखी न राह कहीं, इन्हें धो गया नेह का नीर नहीं, करती मिट जाने की साध कभी, इन प्राणों को मूक अधीर नहीं, अली छोड़ी न जीवन की तरिणी, उस सागर में जहाँ तीर नहीं, कभी देखा नहीं वह देश जहाँ प्रिय से कम मादक पीर नहीं। प्रसंग, प्रस्तुत पद हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक आठ अर्वाचीन कवि में संकलित छायावादी कवित्री तथा आधुनिक मीरा के नाम से सुविख्यात महादेवी वर्मा जी द्वारा रचित अलि से नामक कविता से लिया गया है। यह कविता उनके काव्य संग्रह रश्मि का अभिन्न अंग है। संदर्भ, यहाँ कवित्री उन प्रेमियों को संबोधित कर रही है जो रूप रंग के लोभी हैं और भोग विलास को ही प्रेम समझते हैं, और ऐसा स्वरूप भंवरे का होता है तो इस प्रकार के प्रेमियों को भंवरे का संबोधन देते हुए कहती है कि कि जिस प्रकार भंवरा रूप रस का लालची और अपने स्वार्थ से लालच से भरा होता है, वह त्याग की भाषा नहीं जानता है, तो जो प्रेमी इसी तरह के हैं वो वास्तव में प्रेम के सच्चे अर्थ को नहीं जानते हैं। यहाँ कवित्री उन पर करारा व्यंग करती हुई कहती है कि वर्तमान काल में, आधुनिक दौर में जिसे प्रेम समझा जाता है, कहा जाता है, वो प्रेम की रीति नीति है ही नहीं, क्योंकि प्रेम देना जानता है, प्रेम त्याग जानता है, प्रेम बलिदान जानता है और प्रेम स्वयं करता है, प्रतिपक्ष से उसके प्रतिदान की इच्छा नहीं करता।
ऐसे ही भावों से भरे इस पद में कवित्री प्रेम की पीड़ा के महत्व को समझाते हुए कहती है कि व्याख्या, शब्दों के अर्थ साथ साथ इन इन आँखों आँखों ने देखी ना नहीं देखी है, राह रास्ता कहीं कभी भी। इन्हें अर्थात इन आँखों को धो गया, भिगो गया। नेह प्रेम का का नीर जल अर्थात आँसू, नहीं नहीं। करती मिट जाने की साध कभी, करती करती है। मिट जाना, सर्वस्व त्याग कर देना, साध पवित्र इच्छा, प्रेम के निभाने की पवित्र इच्छा, कभी कभी भी। इन इन प्राणों को मूक अधीर नहीं, प्राण जीवन, मूक शांत मौन, अधीर धैर्य से हीन बेचैन नहीं नहीं। अली भंवरा छोड़ी त्यागी न नहीं, जीवन की तरणी जीवन रूपी नौका। उस उस सागर समुद्र में में जहाँ तीर नहीं कि जहाँ कोई किनारा नहीं है। कभी देखा नहीं वह देश जहाँ प्रिय से कम मादक पीर नहीं। प्रिय प्रियतम, कम थोड़ी मादक मस्ती से भरी, मस्त बना देने वाली पीर पीड़ा। यहाँ कवित्री आधुनिक मीरा, महादेवी वर्मा, ऐसे प्रेमी जो वासनामय हैं, जो भोग विलास के इच्छुक हैं और जो रूप रंग में अपने आप को रचा बसा मानते हैं, उन पर करारा व्यंग करते हुए कवित्री उन्हें भंवरे का संबोधन देती है और कहती है कि हे भ्रमर, हे भंवरे, इन आँखों ने देखी न राह कभी, कि तुम्हारी इन आँखों ने कभी भी अपने प्रेमी का इंतजार नहीं किया। अर्थात तुम प्रेम के वो पथिक नहीं हो जो अपने प्रिय के लिए कुछ त्याग कर सको। इन्हें धो गया नेह का नीर नहीं, कि तुम्हारी आँखों में कभी प्रेम आँसू बनकर भी नहीं बहा है। अर्थात तुमने विरह को सहा नहीं है। तुम स्वार्थ से, लालच से भरे एक परागकण से दूसरे परागकण तक घूमते रहे। न तो तुम इंतजार करना जाना, ना तुमने विरह में तड़फना जाना, करती मिट जाने की साध कभी, और तुम्हारे प्राणों में कभी भी किसी के लिए सर्वस्व त्याग की, सब कुछ त्याग देने की, प्राण त्याग देने की इच्छा जागृत नहीं हुई। इन प्राणों को मूक अधीर नहीं कि उनके प्रेम में न तो कभी तुम मौन धारण कर सके, मूक हो सके, अर्थात चुपचाप त्याग कर सके, और न ही कभी व्याकुल हुए, बेचैन हुए। अर्थात कवित्री के कहने का भाव यह है कि वो प्रेम सच्चा नहीं होता, जो अपने प्रेमी का इंतज़ार करना नहीं जानता, उसकी विरह में तड़फ कर आँसू बहाना नहीं जानता, उसके प्रेम के लिए सर्वस्व त्याग करना नहीं जानता, और उसके प्राण कभी उस प्रेम की प्राप्ति के लिए, उस प्रेमी को पाने के लिए चुप नहीं हुए, व्याकुल नहीं हुए। ऐसा प्रेमी प्रेमी नहीं, लोभी होता है, लालची होता है, स्वार्थी होता है। अली छोड़ी ने जीवन की तरणी उस सागर में जहाँ तीर नहीं, कि हे भंवरे, तूने कभी भी अपने जीवन की नौका उस समुद्र में नहीं छोड़ी जिसका कोई किनारा नहीं है। अर्थात कवित्री के कहने का भाव यह है कि तुमने अपने जीवन को कभी प्रेमी के हाथों में नहीं सौंपा, जिसे ये पता ही नहीं है कि कल मेरा भविष्य क्या है। प्रेम के पथिक आजकल की चिंता नहीं करते। कभी देखा नहीं वह देश जहाँ प्रिय से कम मादक पीर नहीं, कि तुम कभी उस देश में गए ही नहीं हो, उस देश के विषय में जानते ही नहीं हो, जहाँ अपने प्रेमी को याद कर उसके विरह में तड़फा जाता है, उसके लिए बेचैन हुआ जाता है, उसके सुख दुख के लिए अपने सुख दुख त्यागे जाते हैं। हे भंवरे, तुम तो सच्चे प्रेमी हो ही नहीं, तुम प्रेम की परिभाषा और उसके स्वरूप को जानते ही नहीं। तुम्हारा प्रेम सिर्फ़ लेना जानता है। यह वासनात्मक प्रेम है, स्वार्थमय प्रेम है, अपनी लालच की पूर्ति का प्रेम है। अतः इस प्रेम को सच्चा प्रेम नहीं कहा जा सकता। आइए बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ कवित्री महादेवी वर्मा जी रूप रंग के लोभी, वासनात्मक प्रेम के चाहने वाले, भोग विलास के इच्छुक प्रेमी को भंवरे का संबोधन देते हुए उस पर करारा व्यंग करती हैं और कहती हैं कि हे भंवरे, वो प्रेमी सच्चा प्रेमी नहीं होता, या वो आँखें प्रेमी की आँखें नहीं होती जो कभी अपने प्रिय के लिए इंतज़ार करना नहीं जानती। और उन आँखों के प्रेम का कोई अर्थ नहीं है जो विरह में तड़फ कर आँसू बहाना नहीं जानती। सच्चा प्रेमी मिट जाने की पवित्र इच्छा के साथ होता है। जहाँ ऐसी इच्छा नहीं, वहाँ प्रेम नहीं। इन प्राणों को मूक अधीर नहीं कि जो प्राण कभी अपने प्रिय के लिए मौनमुख होना नहीं जानते, बेचैन होना नहीं जानते, व्याकुल होना नहीं जानते, तो भला वो प्रेम करना क्या जानेंगे। अली छोड़ी ने जीवन की तरिणी उस सागर में जहाँ तीर नहीं, कि हे भंवरे, तूने आज तक अपने जीवन की नौका उस समुद्र में छोड़ी ही नहीं है जिसका कोई किनारा नहीं है। अर्थात प्रेमी जन प्यार में सर्वस्व त्याग करते हैं। वो हमने क्या पाया, हम क्या पा सकते हैं, इस पर विचार नहीं करते। कल उनका जीवन क्या होगा, कहाँ जाएगा, कैसे जीवन यापन होगा, इसका विचार करने की फुर्सत उन्हें अपने प्रेम में नहीं होती। कभी देखा नहीं वह देश जहाँ प्रिय से कम मादक पीर नहीं, कि तुमने उस देश को देखा ही नहीं है, उसके विषय में जाना ही नहीं है, जहाँ अपने प्रिय के प्रेम से कहीं अधिक उसके विरह में आनंद की अनुभूति होती है। अर्थात कवित्री के कहने का भाव यह है कि सच्चा प्रेमी सर्वस्व त्याग करके भी अपने प्रेम का निर्वाह करता है और प्रेमी से प्रतिदान में बदले में कुछ नहीं चाहता है। प्रेम का निर्वाह करते हुए वो स्वयं समर्पित हो जाता है और किसी भी प्रकार की वासना, भोग विलास की इच्छा उसमें नहीं होती है। और इसके विपरीत जो प्रेमी जन वासना को, भोग विलास को, रूप रंग के लोभ को प्रेम मानते हैं, कवित्री उसे प्रेम नहीं वासना कहती है। भावार्थ, यहाँ कवित्री के कहने का भाव यह है कि सच्चा प्रेम त्याग करना, विरह की तड़फ में तड़फना और मन की बेचैनी में भी आनंद का अनुभव करता है। विशेष, यहाँ कवित्री ने प्रेम से उत्पन्न पीड़ा को मादक बताया है और वर्तमान दौर में जो प्रेम की लहर है उसे वासनात्मक बताया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली की रचना है। वियोग श्रृंगार रस माधुर्य गुण है। गीति शैली में लिखी गई कविता है। गे शैली, तुकांत छंद और संगीतात्मकता बनी हुई है। यहाँ दृश्य बिंब का भी सुंदर प्रयोग हुआ है। पद संख्या दो, जिसको मरुभूमि समुद्र हुआ उस मेघवर्ती की प्रतीति नहीं, जो हुआ जल दीपक मैं उससे कभी पूछी निबाह की रीति नहीं, मतवाले चकोर से सीखी कभी उस प्रेम के राज्य की नीति नहीं, तू अकिंचन भिक्षुक है मधु का, अली तृप्ति कहाँ जब प्रीति नहीं। प्रसंग पूर्ववत। संदर्भ, यहाँ कवित्री बताती हैं कि जो संसार में रूप रंग, भोग विलास और वासनात्मक प्रेम को चाहने वाले प्रेमी जन हैं, वो सच्चे प्रेमी नहीं हैं। इन पर व्यंग करते हुए, कटाक्ष करते हुए कवित्री उन्हें भंवरे की संज्ञा देती हैं और वो कहती हैं कि इस प्रकार के प्रेमी वास्तव में प्रेम के पुजारी नहीं, प्रेम के साधक नहीं होते, क्योंकि उन्हें प्रेम की रीति और नीति का ज्ञान ही नहीं होता है। इसी प्रकार के भावों को स्पष्ट करते हुए सच्चे प्रेमियों का उदाहरण प्रस्तुत करते हुए कवित्री लिखती हैं कि जिसको मरुभूमि समुद्र हुआ, उस मेघव्रती की प्रतीति नहीं। शब्दों के अर्थ साथ साथ जिसको जिसे मरुभूमि मरुस्थल रेगिस्तान, समुद्र सागर हुआ बन गया मेघवर्ती, बादल के जल को ग्रहण करने का व्रत धारण करने वाला, प्रतीति विश्वास महसूस करना, अनुभूत करना, अनुभव करना। कि यहाँ कवित्री वर्तमान काल के रूप रंग के लोभी, वासनात्मक और भोग विलास के प्रेमी जनों पर करारा व्यंग करते हुए कवित्री उन्हें भंवरे का संबोधन देती हैं और सच्चे प्रेम का उदाहरण देते हुए कहती है कि तुमने आज तक सच्चे प्रेम के स्वरूप को जाना ही नहीं है। यदि तुम सच्चा प्रेम देखना चाहते हो और उसे महसूस करना जानते हो तो तुम उस चातक को देखो जो बादलों से जल ग्रहण करने का व्रत धारण किए हुए है, उसके लिए समुद्र भी मरुस्थल के समान है। अर्थात विशाल समुद्र सामने होने पर भी वो उसका जल ग्रहण नहीं करता, केवल एक बूंद पानी के लिए वो बादलों से ही आस लगाए रखता है। जो हुआ जल दीपक मैं उससे कभी पूछी निबाह की रीति नहीं। हे भंवरे, तुम प्रेम की नीति क्या है, प्रेम का निर्वाह कैसे किया जाता है, इसकी जानकारी उस पतंगे से पूछो जो उसकी लो के साथ नाचता हुआ उसी में जलकर भस्म हो जाता है और अपने प्रेम को निभाता है। अर्थात कवित्री कहना चाहती है कि दीपक की लो के साथ नाचते नाचते पतंगा स्वयं उस अग्नि में समा जाता है और वह भी उसकी लोही बन जाता है और इस प्रकार अपने प्रेम की गहराई को, सच्चाई को प्रकट करता है।
मतवाले चकोर से सीखी कभी उस प्रेम के राज्य की नीति नहीं, कि उस मस्त चकोर से कभी तुमने प्रेम के राज्य का नियम क्या है, सिद्धांत क्या है, उसके विषय में जाना ही नहीं है। अर्थात कवित्री कहती है कि तुम प्रेम की नीति क्या है, परंपरा क्या है, उस चकोर पक्षी से पूछो जिसने चंद्रमा को अपना इष्ट बना लिया है। कि चकोर वह पक्षी है जो चंद्रमा से इतना अधिक प्रेम करता है कि उसके प्रेम में अंगारा तक खा जाता है, लेकिन उफ तक नहीं करता। तू अकिंचन भिक्षुक है मधु का, कि हे भवरे, तू तो अकिंचन का मतलब होता है जिसके पास कुछ नहीं है, दीनहीन, दरिद्र, अत्यधिक गरीब, भिक्षुक भिखारी, मधु, शहद, परागकण, कि हे भंवरे, तू तो एक ऐसा दीनहीन दरिद्र भिखारी के समान है जो इस मधु की प्राप्ति के लिए, इस पराग की प्राप्ति के लिए प्रेम को छोड़ता चलता है। हे भंवरे, तू तो एक उस दरिद्र भिखारी के बराबर है जो केवल मधु चाहता है और उसी के आनंद को पाना चाहता है। अली तृप्ति कहाँ जब प्रीति नहीं, अली भंवरा तृप्ति, संतोष, आनंद कहाँ किस स्थान पर, जब जबकि प्रीति प्रेम नहीं नहीं है। कि हे भंवरे, बता भला तुझे कैसे संतुष्टि होगी, क्योंकि तू सच्चा प्रेम करना ही नहीं जानता, तेरे प्रेम में त्याग है ही नहीं, इसलिए तुझे त्यागमय प्रेम की, सच्चे प्रेम की सीख लेने के लिए चातक, पतंगे और चकोर के पास जाना पड़ेगा, ताकि तू भी प्रेम के सही भाव को समझ सके। आइए बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ कवित्री आधुनिक दौर में जो प्रेम, वासना, भोग विलास, रूप रंग से जुड़कर जिया जा रहा है, ऐसे प्रेमियों पर करारी चोट करते हुए, व्यंग करते हुए कवित्री उन्हें भंवरे की संज्ञा देती है और कहती है कि हे भंवरे, तू सच्चे प्रेम के विषय में जानता नहीं है। सच्चा प्रेम क्या है, उसका स्वरूप क्या है, उसे निभाया कैसे जाता है, इसे जानने के लिए तुझे चातक के पास, पतंगे के पास और चकोर के पास जाना होगा। सर्वप्रथम कवित्री चातक का उदाहरण देते हुए लिखती है, जिसको मरुभूमि समुद्र हुआ उस मेघवर्ती की प्रतीति नहीं, कि तुझे कभी भी उस चातक के विषय में जानकारी नहीं है, जिसने बादल से जल की बूंद ग्रहण करने का संकल्प लिया है और अपने इसी विश्वास को अटूट बनाकर उसी से आस लगाए रखता है कि उसकी प्यास बुझाने के लिए एक दिन बादल अवश्य बरसेंगे। उसके सामने विशाल सागर भी मरुस्थल के समान होता है। अर्थात कवित्री के कहने का भाव यह है कि चातक पक्षी बेशक समुद्र के किनारे हो, मगर वो जल की बूंद केवल स्वाति नक्षत्र में बादल से टपकने वाली को ही ग्रहण करता है। इसके सिवा अन्य जल स्रोत से उसका कोई लेना देना नहीं है। अब दूसरे सच्चे प्रेमी का परिचय देते हुए कवित्री पतंगी का ज़िक्र करती है, जो हुआ जल दीपक मैं उससे कभी पूछी निबाह की रीति नहीं, कि जो पतंगा दीपक की लो के साथ नाचते नाचते उसी लो में, उसी ज्वाला में, उसी ज्योत में लीन हो गया। तुम कभी उसे प्रेम के निर्वाह के विषय में, उसकी रीत के बारे में, उसकी परंपरा के बारे में जानकारी लो तो तुम्हें पता चलेगा कि प्रेम पाने का नहीं, स्वयं के मिट जाने का नाम है। मतवाले चकोर से सीखी कभी उस प्रेम के राज्य की नीति नहीं कि तुमने उस चंद्रमा के मतवाले चकोर से प्रेम के राज्य में कैसे रहा जाता है, इसकी जानकारी प्राप्त नहीं की। मतवाला चकोर चंद्रमा से इतना अधिक प्रेम करता है कि उसके प्रेम में जलते हुए अंगारे तक को निगल जाता है। अर्थात अपने प्रेम के निर्वाह में वो बड़ी से बड़ी परीक्षा देने को तैयार होता है, मगर प्रेम से समझौता नहीं करता है। तू अकिंचन भिक्षुक है मधु का, अली तृप्ति कहाँ जब प्रीति नहीं। तो कवित्री भंवरे को कहती है कि तू तो दरिद्र भिखारी है और तुझे पराग पाने का लालच बना रहता है और इसकी प्राप्ति के लिए तू यहाँ वहाँ भटकता रहता है। इसीलिए तुझे कभी भी न आनंद मिलता है और न संतोष मिलता है, क्योंकि जहाँ सच्चा प्रेम नहीं होता, प्रेम के लिए त्याग नहीं होता, प्रेम में विरह सहने की ताकत नहीं होती, उस प्रेम में कभी संतोष भी नहीं होता, सच्चा सुख भी नहीं होता, सच्चा आनंद भी नहीं होता। भावार्थ, कवित्री के कहने का भाव यह है कि सच्चा प्रेम केवल त्याग, बलिदान और स्वयं के मिट जाने पर ही प्राप्त किया जा सकता है। विशेष, यह कवित्री ने सच्चे प्रेम का स्वरूप समझाने की कोशिश की है। चातक, चकोर और पतंगे के माध्यम से सच्चे प्रेमियों को संदेश दिया है।
शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग है। वियोग श्रृंगार रस है, माधुर्य गुण है। पूरे पद में दृश्य बिंब है। तुकांत छंद गेय शैली और संगीतात्मकता है। यहाँ अनुप्रास, प्रश्न, उदाहरण, संबोधन, अन्य उक्ति आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। प्यारे बच्चों, हमारी आज की कक्षा और यह कविता यहीं समाप्त होती है। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। आशा है पढ़ा गया विषय आपको समझ आया है। अपने भाव व विचार कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। आपका दिन और जीवन मंगलमय हो। इसी शुभकामना के साथ आभार, धन्यवाद।